नमस्कार साथियों, चैनल पर आपका स्वागत है। और पिछली वीडियो मैंने वीगनिज्म पे बनाई थी और उसके बारे में कुछ-कुछ बातें रखी थी और मुझे लगता है कि इसके विषय में थोड़ी और बातें भी रख देना ज़रूरी है जो मेरे जहन में आई हैं। जिस क्षेत्र से मैं आता हूँ वहाँ की कहावत से मैं शुरू करना चाहता हूँ वीगनिज्म पे। हमारे यहाँ हरियाणा में बोला जाता है, देसा में देश हरियाणा, जड़ा दूध दही का खाना। इसका मतलब ये है देशों देशों में देश हरियाणा, जहाँ दूध दही का खाना। दूध दही का खाना हमारे लिए इसलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है क्योंकि आयुर्वेद के अनुसार बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रख करके हमें खाना पड़ता है, क्योंकि पूरे देश में या दुनिया में पानी में भी कुछ ना कुछ वृत्तियाँ होती हैं। आयुर्वेद के अनुसार वात, पित्त और कफ तीन प्रकार के विकार माने जाते हैं और एक कहीं का भी अगर आप पानी पी रहे हैं तो उसके हिसाब से किसी ना किसी पानी में किसी का वात बढ़ा होगा, किसी का पित्त बढ़ा होगा, किसी का कफ बढ़ा होगा। और इन खानों को ध्यान में रखकर ही हमारे यहाँ के खाने अलग-अलग तरीके के हैं। अगर आप पंजाब हरियाणा में और वेस्टर्न यूपी और कुछ राजस्थान का एरिया लेते हैं तो यहाँ दूध, दही और घी का ज़्यादा उपयोग होता है, हर चीज़ में उपयोग होता है। और अगर आप बिहार में जाते हैं वहाँ तेल का ज़्यादा खाना रहता है। अगर आप महाराष्ट्र जाएंगे तो वहाँ मिर्ची बहुत ज़्यादा खाते हैं। अगर आप तेलंगाना जाएंगे तो वहाँ स्पाइसी बहुत खाते हैं। अगर आप गुजरात में जाते हैं तो वहाँ मीठा बहुत खाते हैं, इतना मीठा कि सब्ज़ी में भी वो लोग मीठा डालते हैं। तो ये खाने कोई इस हिसाब से नहीं बनाए गए हैं कि उनका दिमाग कुछ ख़राब था या उनको कुछ समझ नहीं थी इस विषय में। इन्हीं कुछ-कुछ बातों को ध्यान में रख करके जो वहाँ का वातावरण है, वहाँ का खान पीन है, वहाँ का जो पानी है, उसके हिसाब से ही वहाँ के खाने डेवलप हुए थे। अभी देखिए एक हमारी बातचीत हो रही थी, झिंगोरा बोलते हैं उत्तराखंड में खाद्य पदार्थ है और हमारे यहाँ उसको बोलते हैं सामक, और उसी चीज़ को यूपी में कहा जाता है सामा चावल। वो चावल की किस्म एक मानते हैं। हमारे यहाँ तो घास ही बोलते हैं, घास उग गया इसको उखाड़ के फेंक दो, पर वो बहुत पौष्टिक रहता है। और तीनों ही एरिया में एक ही चीज़ को खाने के अलग-अलग तरीके हैं, अलग-अलग ढंग हैं। अभी एक और दूसरा उदाहरण मैं आपको देता हूँ। उत्तराखंड में गया था तो वहाँ पे कांगड़ी एक अलग तरीके से खाई जाती है, लेकिन हमारे क्षेत्र में कांगड़ी घी के बिना उपयोग के नहीं खाई जा सकती है, उसमें घी का ही उपयोग रहता है। बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, जैसे प्रेग्नेंट लेडी होती है और जो माँ होती है, जब बच्चा जनती है उसके बाद उसका जितना भी खाना रहता है, मोस्टली और मैक्सिमम खाना जो है वो घी और दूध से ही बना होता है। बिना उसके आ, कहा जाता है कि ये पोषण अपना पूरा नहीं कर पाएगी, जो खुद का भी और बच्चे का भी। इनको लगता है कि ये तो बहुत अत्याचार करते हैं पशुओं के ऊपर, जानवरों के ऊपर। भाई एक बात और मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ, आप गांव आइए।
तब आप भारत को समझिए। शहरों में जो बड़ी बड़ी डेयरियाँ हैं वो अपने लालच के लिए बना दी जाती हैं, वो भारत नहीं है। वो भले दिल्ली में की डेयरी हो कहीं भी, कलकत्ता की हो, बम्बई की हो, मद्रास की हो, कहीं की भी हो, वो भारत नहीं है। हमें ये समझने की ज़रूरत है गाँव के लोग, गाँव का जीवन उनके साथ कैसे जीता है, पशुओं के साथ उनका कैसा व्यवहार है, पशु पक्षियों के साथ कैसा व्यवहार है, पेड़ पौधों के साथ कैसा व्यवहार है, जंगलों के साथ कैसा व्यवहार है, नदियों के साथ, तालाबों के साथ, कुओं के साथ उनका कैसा व्यवहार है, वो हमें समझने की आवश्यकता है। अगर इन बातों को बिना समझे अगर आप भारत के लोगों को सिर्फ इस बात पे ही दोष देते रहेंगे कि ये लोग बहुत अत्याचार करते हैं, उसके बाद कई पता नहीं बहुत लोग बोलते हैं कि दूध का रंग लाल, ये कहाँ से ये बातें हमारे दिमाग में आ जाती हैं। मतलब भारत के खाने को ही आप अगर ऐसा बोलोगे तो भारत को क्या ख़त्म करना चाहते हो? देखिए, इसके पीछे जो तर्क दिए जाते हैं बहुत ही बचकाना तर्क मुझे लगते हैं। ये कहा जाता है, इनका आधार क्या है वीगनिज्म को लागू करने का, वीगनिज्म को बढ़ावा देने का आधार ये रहता है कि पशुओं के ऊपर अत्याचार होता है, हिंसा होती है, शोषण होता है। अभी अगर तीन शब्दों को अगर हम लेके चलें, अत्याचार है, हिंसा है और शोषण है, तो आप अत्याचार, हिंसा और शोषण को भारत के लोगों के खाने के साथ जोड़ के और उन्हें नैतिक रूप से नीचा और हीन दिखाने का प्रयास जो आप कर रहे हैं और बहुत संकुचित दायरे में उसको समेटना चाहते हैं। अब इसके साथ ही अगर आप अत्याचार की आप बात करते हैं तो सिर्फ पशुओं के ऊपर जो अत्याचार हो रहा है, क्या हमें सिर्फ उसी के विषय में बात करने की ज़रूरत है? जो पेड़ पौधों के ऊपर अत्याचार होते हैं उस पर हमें बात करने की ज़रूरत नहीं है क्या? ये जो हमारे घर में एसी, पंखा, कूलर, फ्रिज जो चलते हैं, इससे जो पर्यावरण को नुकसान होता है, इस पे बात करने की आवश्यकता नहीं है क्या? जो इलेक्ट्रिसिटी बनती है उसके बनने के प्रोसेस में कितना ही प्रकृति का शोषण, दोहन, अत्याचार और हिंसा होती है और कई सालों से हो रही है, कई दशकों से हो रही है, उस पे हमें बात करने की आवश्यकता नहीं है क्या? सिर्फ आप इसी दायरे में समेट देना चाहते हो तो कहीं ना कहीं मुझे ये लगता है कि जो लोग अपने प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं वीगनिज्म के नाम पे, एक नई मार्केट खड़ी करना चाहते हैं, तो कहीं उनकी तरफ से तो ये इशारा नहीं है क्या? ये भी हमें समझने की आवश्यकता है। विकार जो बोले जाते हैं, हिंसा, अत्याचार, शोषण, इनका दायरा आप सीमित क्यों कर रहे हैं?
अगर आप इनका दायरा सीमित करते हैं तो कहीं ना कहीं आपकी बुद्धिमत्ता पे भी सवाल खड़े होते हैं। इस तरीके से तो भारत जो है वो नहीं सोचता है। और गाँव की मैं बात आपको बता दूं, अगर आप देखिए हमारे यहाँ बोला जाता है, अगर किसी के पास एक भैंस है और कोई पड़ोसी उसको बोल दे कि भाई दूसरी भैंस भी ले आ, तो दो ले आ, तेरे बच्चे भी हैं, एक और दूध वाली भैंस ले आ, तेरा और दूध का जो उत्पादन है वो बढ़ जाएगा, दूध ज़्यादा हो जाएगा। तो वो पता आपको क्या बोलता है? वो ये नहीं बोलता मैं पशुओं को पालता हूँ, वो ये बोलेगा आपको कि अगर मैं एक भैंस और ले आया या एक गाय और ले आया तो मुझसे इनकी सेवा नहीं होगी। वो अगर अपने घर में पशुओं को रखता है, गाय को, भैंस को रखता है, तो वो उनको ये नहीं बोलता कि मैं इनको पाल रहा हूँ, वो ये बोलता है, उसका भाव ये होता है कि मैं इनकी सेवा कर रहा हूँ। इस भाव को तो जो वेस्टर्न विचार के लोग हैं वो तो नहीं समझ पाते हैं, वो तो नहीं पकड़ पाते हैं। और गाय को तो यहाँ के लोगों ने माता का दर्जा दिया है, इस विषय में तो हम लोग नहीं सोच पाते हैं। भारत के बहुत सारे हिस्सों में लोग हैं, वो भेड़ को, कुछ लोग हैं, कुछ जातियां हैं वो भेड़ को मामा बोलते हैं, कुछ बिच्छुओं के साथ अपना एक अलग संबंध रखते हैं। अभी बोल देते हैं गाय को ही माता की बोलते हैं, है दर्जा गाय का, जिसका हमने दूध पिया है वो पूजनीय है, जिन्हें जिन्होंने हमें पाला है वो पूजनीय है। हमारा रिश्ता सिर्फ गाय के साथ नहीं है, भैंस के साथ भी वैसा ही है। हमारा रिश्ता पेड़ों के साथ भी वैसा ही है। हम तो पेड़ को भी पूजते हैं, पीपल को पूजते हैं, बरगद को पूजते हैं, नीम को पूजते हैं, तुलसी को पूजते हैं, कितने सारे ही पेड़ों की प्रजातियां हैं, हम सबको पूजते हैं। उसी प्रकार से हम पशुओं को भी पूजते हैं। अगर आप इस नज़रिए से देखते हैं तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं खोट और दोष आ जाता है हमारे देखने के नज़रिए में। अभी मैंने जो पिछली वीडियो बनाई थी, एक भाई का किसी का कमेंट आया था कि Bharat beef second highest export beef करता है भारत पूरी दुनिया में। तो उनके लिए मैं इतना ही कहना चाहता हूँ भाई, जो बीफ एक्सपोर्ट करते हैं वो भारत नहीं है। जो लोभ और सिर्फ और सिर्फ लालच की वजह से जिन्होंने अपने फैक्ट्रियां और व्यापार खड़े किए हैं वो भारत नहीं है। भारत को अगर आपको समझना है तो आप गांव में जाइए, आप शहरों में जाके भारत को अगर खोजने का प्रयास करेंगे तो वहाँ पे आपको कचरा ही कचरा मिलेगा। वो बाह्य रूप से भी आपको कचरा मिलेगा, जैसे दिल्ली में कूड़े के बड़े पहाड़ बन गए हैं, उसी तरीके से शहरों के लोगों के दिमाग में वैचारिक रूप से कूड़े के पहाड़ बन गए हैं। इन्हें हमें समझने की आवश्यकता है।
अगर कोई हिंसा अत्याचार कर रहा है तो वो भारत का पूरक नहीं है, वो भारत को इंगित नहीं करता है। अगर कोई भी मीट का, मांस का उत्पादन करके और उसे एक्सपोर्ट कर रहा है तो भारत को रिप्रेजेंट नहीं करता है। हमें इस तरीके से भी सोचने की, समझने की आवश्यकता है। और मुझे लगता है कि जो बातें हमारी हुई हैं इस वीडियो में, अगर आप उसके बारे में कुछ आपकी राय देंगे तो मुझे खुशी होगी। और मुझे लगता है इस वीडियो में फ़िलहाल सिर्फ इतना ही। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।